नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की जो वीडियो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ऐसी कौन सी छह पोजीशन है जो कि आपको अवॉइड करनी चाहिए आपके छोटे बेबीज़ के लिए। अगर आप उन पोजीशन पर बच्चों को सुलाती हैं तो इससे बच्चे के जो शारीरिक विकास पर जो है असर पड़ सकता है। बच्चे की better development के लिए आपको ये सारी छः पोजीशन जो है वो अवॉइड करनी चाहिए। तो कौन कौन सी वो छः पोजीशन होती है जो कि आपको अवॉइड करनी चाहिए, तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। सबसे पहला पॉइंट है जो कि पोजीशन है कि आपको जो बच्चे को जो है टमी पोजीशन में ज़्यादा देर तक नहीं सुलाना चाहिए, बल्कि सुलाना ही नहीं चाहिए। आपको बच्चे को पेट के बल जो है नहीं सुलाना चाहिए। हाँ, अगर आपका बच्चा तीन महीने का हो गया है तब आप उसको टमी टाइम दे रहे हैं एक से डेढ़ मिनट का या फिर आधे मिनट का, वो बात एक अलग होती है। बच्चा जाग रहा है तब टमी टाइम ले रहा है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट जब स्लीपिंग की बात आती है तो बच्चे को आपको जो है टमी पर नहीं सुलाना है, ठीक है। आपका बच्चा छोटा है, अगर newborn बेबी है तो इस बात का विशेष करके ध्यान रखें कि बच्चा जो है आपके पेट के बल ना सोए, ठीक है। सेकंड पॉइंट है कि बच्चे को आप जो है बेबी को साइड की पोजीशन ज़्यादा देर तक ना सुलाएं। मतलब अगर आपका बच्चा एक साइड में सर करके सोया हुआ है तो आप उसका जो दूसरी साइड की पोजीशन है उसको चेंज करते रहें। जब भी एक से दो घंटे में या तीन घंटे में हमेशा उसकी पोजीशन चेंज करें। एक एक साइड सोया है तो दूसरी साइड कर दे, दूसरी साइड सो चुका है तो फिर उसको सीधा स्ट्रेट लेटा दे। इस तरीके से बच्चे की पोजीशन चेंज करते हैं जिससे कि बच्चे के हेड पर कोई गलत असर ना पड़े। मतलब उसका बच्चे का जो हेड है वह टेढ़ा मेढ़ा ना हो जाए। बच्चे का हेड इस तरीके से गोल शेप में रहेगा, बच्चे का हेड का जो शेप है वो ख़राब नहीं होगा। इसके अलावा आपका बच्चा छोटा है, अभी newborn बेबी है, एक साल से छोटा छोटा है, तो आप जो राई का पिलो है उसको यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आप देख सकते हैं कैसे आपको यूज़ करना है, किस तरीके की राई यूज़ करनी है। उसका पिलो बनाइए आप अपने बच्चे के लिए, जिससे कि आपके बच्चे का जो हेड का शेप है ये बहुत प्यारा आएगा, एकदम गोल आएगा, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट पोजीशन है शेड्यूलिंग। जी हाँ दोस्तों, बहुत से पेरेंट्स क्या करते हैं, बच्चों को शेड्यूल करके जो है सुलाते हैं, लेकिन उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप सुला सकते हैं। बट शेड्यूलिंग करते टाइम आपको किस बात का ध्यान रखना है वह सुन लीजिए कि आपको बच्चे को जो है ना जो उसको ज़्यादा मोटा कपड़ा नहीं लेना है शेड्यूलिंग करते टाइम। जैसे मान लीजिए अभी गर्मी का सीजन चल रहा है और आप बच्चे को मोटे से कपड़े में शेड्यूल करके अच्छी तरीके से सुला देते हैं, तो इससे क्या होता है बच्चे को काफ़ी गर्मी लग सकती है, जिससे कि बच्चे को शारीरिक रूप से उसको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो आप शेड्यूलिंग करते टाइम मोटा कपड़ा यूज़ ना करें, इस बात का ध्यान रखें। इसके अलावा नेक्स्ट पोजीशन है कि आप बच्चे को सुला रहे हैं तो आपको बच्चे को पूरा कवर करके नहीं सुलाना है। मीन्स ये कि आपका बच्चा सो गया, आपने पूरा बच्चे के ऊपर जो है एक ब्लैंकेट या कोई चादर वगैरह ढक दिया, उसको मुंह बंद करके पूरा ढक दिया, बच्चा सो रहा है, तो ये ऐसा बिल्कुल ना करें दोस्तों। हमेशा जब भी आप बच्चे को चादर वगैरह से ढकते हैं तो चादर और बच्चे की नोज़ के बीच में गैप होना चाहिए, जिससे कि बच्चा सांस ले सके, ब्रीथ ले सके और बच्चे का दम ना घुटे। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि बच्चे को सुलाते टाइम आप उसको पूरा मुँह तक अगर ढक रहे हैं तो ध्यान रखें हमेशा कि उसके नाक के और चादर के बीच में डिफरेंस हो, गैप हो, जिससे बच्चा सांस लेके। या फिर जो बच्चे की नेट वगैरह आती है ना, वो आप उस पर रख देते हैं तो नेट के ऊपर आप कुछ पतले से दुपट्टे होते हैं या फिर जो चादर होती है वो आप नेट के ऊपर डाल सकते हैं, जिससे कि बच्चा जो है कुजी कुजी टाइप लगेगा कि उसका स्लीपिंग का माहौल बन जाएगा और बच्चे को कवरिंग टाइप लगेगा और बच्चे को सांस लेने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो हमेशा बच्चे को सुलाते टाइम उसका मुंह बिल्कुल भी ना ढकें, इस बात का ध्यान रखें। ढकती हैं तो गैप होना चाहिए, ये आप सोच के समझ के रखिएगा इस बात को, क्योंकि बच्चे छोटे हैं, उन्हें सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकेगी, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट पोजीशन है कि आपको बच्चे को जो है हाई पिलो का यूज़ नहीं करना है। हाई पिलो मतलब जो ऊंचे तकिए होते हैं, जैसे हम जो बड़े यूज़ करते हैं, वो तकिए आपको यूज़ नहीं करना है। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो में बताया था, अगर आपने को नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि बच्चों के लिए आपको हाई पिलो का यूज़ बिल्कुल ना करें। इससे बच्चे की नेक में जो है प्रॉब्लम हो सकती है, बच्चे की नेक जो है बैंड हो सकती है, जिससे कि बच्चे की नेक की शेप जो है वह ख़राब हो जाएगी। तो आपका बच्चा अगर एक साल से छोटा है तो इस बात का आपको विशेष करके ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट पोजीशन है कि आप बच्चे, जैसे कभी-कभी क्या होता है, बच्चा मम्मा की चेस्ट पे या पापा की चेस्ट पे लेटा हुआ है और वो सो जाता है। तो देखिए बच्चे को आप चेस्ट पे लेटा करके सुला रहे हैं, मतलब खिला रहे हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बच्चा खेल सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जब बच्चा सो जाता है तब आपको बच्चे को जो है चेस्ट के ऊपर ना सुला करके उसको बेड पर सुलाएं, ये बेस्ट पोजीशन होती है। बच्चे को चेस्ट के ऊपर पेट के बल उल्टा करके ना सुलाएं। क्या होता है, बच्चे का जो खाना वगैरह है वो अच्छी तरीके से डाइजेस्ट नहीं हो पाता, बच्चे की मुंह दब सकता है क्योंकि बच्चा उल्टा लेटा हुआ है, उसकी नोज़ दब सकती है, जिससे बच्चा सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है। हो सकता है आप भी सो जाएँ, बच्चा भी आपके ऊपर सोया है तो वो दब भी सकता है। तो ये सारी पोजीशंस का आपको ध्यान रखना है, आप अपने चेस्ट पर भी बच्चे को ना सुलाएं, ठीक है। तो अगर आपका बच्चा देखिए एक साल से छोटा है तो ये सारी बातें आपको विशेष करके गांठ बांध करके रखनी है कि ये चीज़ें आपको बच्चों के साथ में सावधानियां रखनी है। इसके अलावा आपको मैं बेस्ट तरीका बताती हूँ कि आप बच्चों को सुलाएं तो कौन सा तरीका बेस्ट होता है। तो सबसे बढ़िया तरीका होता है कि बच्चे को स्ट्रेट आप सुला दीजिए, उसके हाथ भी ओपन हो, पैर भी ओपन टाइप में हो, बच्चा इजीली सो रहे, उसको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो ये पोजीशन सबसे बेस्ट होती है। बाकी हमें पोजीशन थोड़ी बहुत चेंज करनी चाहिए, लेकिन ख़तरनाक पोजीशंस जो होती हैं वो बच्चों के लिए अवॉइड करनी चाहिए। तो मम्मीज़, उम्मीद करती हूँ ये छोटा सा वीडियो आपके लिए यूज़फुल लगा हो। अगर आपको हेल्पफुल लगा हो, पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक तो बिल्कुल करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को SHARE जरूर कर दीजिएगा अदर पेरेंट्स के साथ में, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके, उनकी भी बेबीज़ की सारी चीज़ें जो है ठीक हो सके, उनका भी बेबी better development पा सके, ठीक है। और इसी तरीके के और वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.